दोस्तो आज हम बात करेंगे यह Paytm debit card के बारे में Paytm Visa debit card यह इसका envelope है Unboxing मैंने पिछली वीडियो में कर देती इसकी आज हम इसकी कुछ details के बारे में बात करेंगे इसकी charges वगेरा के और क्या इसमें advantage है क्या disadvantage है तो इसका यह देखते हैं इसकी कुछ details देख लेते हैं तो यह जो है इसके daily transaction limits होंगी यह 25,000 रूपए per day के हिसाब से होंगी और एक लाख रूपए online transaction होगा इसका और जो 10,000 रूपई जए 10,000 रूपए यह tap and pay होगा होता है दोस्तो nfc इस card में nfc का support है और nfc का मतलब यह है कि cb machine आप इसको touch कर दो और यह payment कर देगा तो तो टेप and pay जो है इसमें 10,000 रूपए की per day की limit है 10,000 रूपए आप एक दिन में कर सकते हैं इसका वैसे कुछ जादा हो तो है नहीं advantage लेकिन इसमें कि यह खासियत है card में होती है यह थोड़े बड़े card में होती है और इसका यह जो है यह है step to animal transaction आप इसमें set कर सकते है limit per day के साब से वैसे तो इसकी fix जो है 25,000 रूपए इससे जादा आप नहीं कर सकते हैं तो आप इसको easily block कर सकते हैं अपने paytm app से open paytm app and tap on bank icon bank वाले option में जाके आप महां से manage कर सकते हैं पूरे card को और दोस्तो इसकी अगर हम बात करें इसमें इसके खासित जो मुझे सबसाद लगी यह है कि यह international में easily use हो जाता है जैसे कि किसी भी international ATM सा withdraw कर सकते हैं अपने money यही same limits होंगी बस एक issues यह है कि आप उसको charge देना पड़ेगा इसका charge लेकिन सबसे कम है सबसे card से सबसे जादा कम इसका charge ही है जिस वजह से मैंने यह मंगाया है इसका charge है 125 per transaction आप कितने भी पैसे बाहर से withdraw करो किसी भी ATM से international किसी भी country से आपको 125 रुपे देने पड़ेंगे एक transaction के यह इसमें इदर लिख रहा होगा इसमें यह एरा you can use this international debit card with withdraw cash at any ATM कहीं से भी आप किसी भी ATM से withdraw कर सकते हैं to pay at any shop किसी भी shop पर और किसी भी website पर लेकिन आप किसी shop पर website पर नहीं कर रहें किसी other merchants से अगर आप करेंगे उसमें चार्ट जादा है आपका 300 400 500 प्लस GST 18% GST भी आपका cut हो सकता है इतलिए किसी shop पर website पर इसको use मत करना बस आप इसको emergency किसी भी ATM से बस पैसे withdraw करने के लिए use कर सकते हैं और यह इसका setup करने का है यह open paytm आप से आप इसको बहुत इंपर्टन करेंगे तो आप easily payment receive कर सकते हैं अगर आप किसी को number नहीं देना है कुछ नहीं देना है इससे आप easy ले सकते हैं और फिर इसमें यह यह के enter your bank bank में आप जाएं बिजट bank में passport डालें अपना और verify ATM करें अपना इसमें बार कोड़ स्केन करना पड़ता है verify के लिए और अपना ATM का pin set करना है जो भी आपको pin डखना है और दोस्तों इसकी जो एक चीज है वो इसमें खासी यह भी किसी भी airport का आप easy access launch ले सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में बसीत नहीं thank you for watching